इस वीडियो के अंदर हम एक लैप्टोप का रिव्यू करेंगे जो के है HP EliteBook 840G4 यह HP की तरह से लैप्टोप आता है और यह उनकी 7th जनरेशन का लैप्टोप है तो मैं आप लोगों को यह पहली बिता दूँ के यह लैप्टोप गेमिंग के लिए तो बिल्कुल भी नहीं बनाया गया बिकोज इस लैप्टोप का रिव्यू हम अब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अगर हम इसकी बिल्ड कॉलिटी की बात कर लें इस लैप्टोप का जो वेट है वो है 1.48 kg जो डेली केरी करने के लिए काफी सही वेट है और अगर हम इसकी बिल्ड कॉलिटी की बात कर लें तो यह तकरीबन फुल मैटल बिल्ड है अगर हम इसके पॉर्ट की बात करने इसकी राइट साइड के ओपर आपको एक चार्जिंग स्लोट मिल जाता है एक सिम स्लोट मिल जाता है इथरनेट, यूएसबी ए, हेड़फून, यूएसबी सी और लेफ्ट साइट पर बात करें तो फैन मिल जाएगा वीजी ए पॉर्ट, यूएसबी ए, एड़ एससी स्लोट, काफी गूड अमाउंट के पॉर्ट साइपको इसके अदर अवेलिबल है अगर हम इसके कीबोर्ड की बात करें तो इसका कीबोर्ड एक बैकलिट कीबोर्ड के साथ आता है इसका तकरीबन जो सारा डेक है वो मैटल का बना हुए है और ये कीबोर्ड स्पिल रिजिस्टन्स के साथ भी आता है यानि कि अगर आपका ग्लास साथ पड़ा है और वो कीबोर्ड के उपर गिर जाए तो आपकी कुछ प्रोटेक्शन हो सकती है अगर कीबोर्ड की बात करें तो ये काफी हाई क्वालिटी के साथ है अगर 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 हम इसके माउस पैड की बात करें तो ये एक ग्लास टैच पैड है और इसकी प्रिसीशन काफी अची है मुझे जरा भी मसला नहीं आया मगर इस वक जो मेरे लैप्टोप का टचपैड है इस आउट ओफ ड्राइवर्स बट इस स्टिल डास गुट जोब मुझे इस टचपैड से सिफ एक शिकायत है कि ये साइज में थोड़ा चोटा है अगर थोड़ा सा बड़ा हो जाता तो जाधा अच्छा हो जाता अगर आप हम इसके फिंगर्पिंट की बात करें तो येस इसमें फिंगर्पिंट अवेलेबल है और विच इस वेरी प्रिसाइस बट इस लिटल स्लो आपको थोड़ा सा डिले देगा बट इस गुट तो हैव फिंगर्पिंट सेंसर अब अगर हम इसके एक मेंन कंपोनेंट की बात करें जो के है इसकी स्क्रीन तो ये एक 60 Hz पैनल है 1080p रेजोलूशन के साथ काफ़ी अच्छी स्क्रीन है अगर आप इसको फ्रेंट से देखें मगर अगर आप इसको साइट से देखेंगे अगर स्क्रीन की रेजोलूशन और इसके कलर्स काफ़ी अच्छे हैं तो अब बात कर लेते हैं इसकी स्पैसिफिकेशन के बारे में तो इट कम्स विथ 7 जेनरेशन प्रोसेसर जिसमें i3, i5 और i7 आते हैं जो के मेरा लेपटोब है इस दी टॉप अफ दा लाइन वेरियंट यह i7 7 जेनरेशन के साथ आता है 2.8 गीगा हर्ट काफी पावफुल प्रोसेसर है एक लैपटोब के हिसाब से यह टू कोर्ज और 4 थ्रेट के साथ आता है अगर हम इसकी रैम की बात कर लें देनिट स्पोर्ट अप्टू गीगज ओफ रैम DDR4 यह लैपटोब किसी भी डेडिगेटिड ग्राफिक कार्ड के साथ नहीं आता मगर अगर हम इसके इंटिग्रेटिड ग्राफिक कार्ड की बात करें वो है 620 UHD काफी एवरिज हैं गेमिंग के लिए आप पुरानी गेम्स खेल सकते हैं मैं आपको काऊंगा कि 2010 या 2012 से पहले जितनी भी गेम्स आई थी वो इस पर फिर पिर कुछ न कुछ रन कर जाएंगी मगर उन से नियूर गेम जो के 512 MB से उपर ग्राफिक कार्ड रिकॉर करती हैं वो इस पर काफी मुश्किल होंगी चलनी आप नहीं चलाएं तो अच्छे हैं क्योंकि यह बिल्कुल भी गेमिंग लैप्टॉप नहीं है इसके वेब कैम की बात करने तो बहुत ही बुरा वेब कैम है सिफ वीडियो कॉल्स और आउनलाइन कॉल्स के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं अगर हम इसकी बैटरी की बात करने तो इट हैसरी से फिफ्टी वोट आर बैटरी विच प्रिटी गूट और आपको तक्रीबन नॉर्मल टास्क योपर यह फाइव तो शिक्स आर्स ओन स्क्रीन टाइम दे देगी अगर आप यूज करेंगे तो आपको मजीद फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी अगर आप इसकी गेमिंग बैचमार्क से बात करने तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि गेम्स बिफोर 2010 विल बी फाइन बट वो गेम्स जो आपकी वी रैम मांगे 512 MB से ज्यादा विल SSD i77 generation वाला जो है वो आपको 700,000 के अंदर मिल जाएगा and for full specs like mine 16GB of RAM and 512GB of SSD M.2 it will cost you around 90K अगर price to performance ratio की बात करें तो price इस laptop की decent है आप हर तरह का normal work इसके ओपर बहुत ही असानी से कर सकते हैं but if you are looking for gaming then you should build a gaming PC or find a laptop which have a graphic card तो बस यार आज की उड़ में यही था अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा पहले से निके तो subscribe कर दे this time signing off अलाहाफेज